दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूँ कि Real Cricket 24 के अंदर अब आपकी बैटिंग बहुत ही अच्छी हो जाने वाली है, क्योंकि अब ऐसा फीचर रिलीज कर दिया है कि जिससे कि आप अपनी बैटिंग ही नहीं, अपना प्रीसेट यानी शॉट मैप का प्रीसेट भी बहुत बढ़िया बना सकते हो और बिना किसी की हेल्प लिए।
शानदार शॉट, खुश हो गया ये शॉट देखकर। किसी फील्डर को मौका नहीं वहां पर।
तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि Real Cricket 24 के अंदर अब एक ऐसा फीचर रिलीज हो गया है जिसका नाम है शॉट असिस्ट।
ओ, नजाकत भरा ये शॉट,
और ये फीचर कैसे काम करता है, इसको कैसे आपको यूज करना है और क्या-क्या इसके फायदे हैं, सब कुछ बताऊंगा।
शानदार शॉट।
और अगर आपने इसको सही से समझ लिया तो आपकी बैटिंग, आपका प्रीसेट सब कुछ बहुत बढ़िया होने वाला है।
ये शॉट बढ़िया है, अच्छी
तो बिना टाइम गवाए और बिना वीडियो को स्किप किए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा।
तगड़ा शॉट, बल्ले के एकदम बीच से।
चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो ये शॉट असिस्ट है ये बेसिकली काम करता है आपको ये बताने के लिए कि कौन सा शॉट किस रीजन में कब खेलना है और किस लाइन और लेंथ पे खेलना है और बैक फुट या फ्रंट फुट में खेलना है। तो ये आपको बहुत अच्छे से समझाएगा। तो कैसे समझाता है ये, कैसे इसको यूज़ करना है। तो सबसे पहले जब आप गेम को चूज़ करते हैं, कोई भी अगर कोई प्ले में या टेस्ट मैच में कहीं पे भी आपको गेम लगाना है, तो जब आप डिफिकल्टी चूज़ करने जाओगे तो ईजी मोड और मीडियम मोड ये दो में ही काम करता है शॉट असिस्ट, और हार्ड मोड, एक्सपर्ट मोड और हार्ड कोर मोड में ये काम नहीं करता है। तो यहाँ पर जैसे ही आप इजी या मीडियम मोड चूज करते हैं तो आपको इस बॉक्स के अंदर यहाँ पर क्लिक करना है, यानी टिक मार्क कर देना है, तो ये काम करेगा। अगर आपने टिक मार्क नहीं करा तो ये वर्क नहीं करेगा। तो यहाँ पर जैसे ही आप आगे बढ़ते हो तो गेम के अंदर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, यानी कि आप पुश कर सकते हो, स्ट्रोक खेल सकते हो या लॉफ्ट खेल सकते हो। इसमें से जैसे ही आप कोई एक चूज करते हो तब आपको यहाँ पर जो भी सजेशन होंगे उसको आप फॉलो करना पड़ेगा। तो वहां पर आपको पता चलेगा कि कहाँ पर मुझे खेलना है और कौन सा शॉट है। यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर देख लीजिए, जो फर्स्ट शॉट है वो मैंने यहाँ पर लॉफ्ट चूज किया है। अब यहाँ पर जैसे ही बॉलर थोड़ा सा आगे भागना शुरू करता है, यहाँ पर मुझको दो सजेशन मिलते हैं कि मैं सेवन ओ क्लॉक खेल सकता हूँ और मैं इलेवन ओ क्लॉक खेल सकता हूँ। तो यहाँ पर आपको सजेशन कैसे समझ में आएंगे, जो जॉयस्टिक है उसके अंदर आपको ये एरो बने हुए हैं छोटे-छोटे, जिससे हम सेवन ओ क्लॉक एट ओ क्लॉक समझते हैं, वो रेड हो जाएंगे, बाकी वाइट रहेंगे और जो सजेशन होंगे वो रेड हो जाएंगे। तो उसमें से किसी एक को आपको चूज कर लेना है। तो यहाँ पर मैं सेवन ओ क्लॉक चूज कर लेता हूँ और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कितना परफेक्ट शॉट गया है। अब यहाँ पर मैं जो दूसरा शॉट सिलेक्ट करने जा रहा हूँ वो है stroke.
वसूल। Batsman should watch the ball closely and get in line of the ball.
अब जैसे ही मैंने stroke Choose करा, बॉलर थोड़ा सा आगे बढ़ा, मुझे जो है लाइन और लेंथ दिख गई, यहाँ पे कर्सर पता चल गया कहाँ पे टप्पा खा रहा है बॉल। तो आप देख सकते हैं कि मुझको यहाँ पे सिक्स सजेशन मिले हैं, छह, सात, आठ यानी इलेवन क्लॉक, टू ओ क्लॉक और फोर ओ क्लॉक। तो यहाँ पर मैं फोर ओ क्लॉक चूज करता हूँ और आप देख सकते हैं कि ये स्ट्रोक में कौन सा शॉट है और कितना बेहतरीन गया है।
Shot, lovely shot, right.
अब मैं यहाँ पर Choose करता हूँ लॉफ्ट और यहाँ पर दो सजेशन मुझे आते हैं तीसरे शॉट में, और यहाँ पर सेवन ओ क्लॉक और एट ओ क्लॉक यहाँ पर मुझको सजेस्ट किया जाता है। तो मैं एट ओ क्लॉक चूज करता हूँ। फ्रंट फुट पे मुझे ये भी बता दिया जाता है, जैसे आप देख सकते हैं कि फ्रंट फुट पे अगर लगाना है तो फ्रंट फुट पे आपको ये रेड एक छोटा सा एरो दिख जाएगा और बैक फुट का अगर शॉट होगा तो बैक फुट पे ये रेड एरो आ जाएगा।
That's a
तो इससे आप पहचान सकते हैं कि ये शॉट फ्रंट फुट पे खेलना है या बैक फुट पे खेलना है। तो मैं यहाँ पे चौथा जो शॉट चूज करने जा रहा हूँ वो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जैसे मैंने लॉफ्ट चूज किया तो मुझको बैक फुट के फोर सजेशन मिले हैं, यानी twelve o'clock, two o'clock, five o'clock और सिक्स ओ क्लॉक। तो मैंने टू ओ क्लॉक चूज किया है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कितना बेहतरीन शॉट किया है। तो देखिए यहाँ पर एआई आपका बहुत फायदा करने वाला है और इसी तरीके से आपको क्या करना है कि आपको ये समझ में आ जाएगा कि कौन सी लेंथ पे हम कौन सा शॉट और किस तरफ खेल सकते हैं, और ये आपको ढूंढना पड़ेगा शॉट के शॉट मैप में जाके कि ये वाला शॉट कौन सा है। अब देखिए मुझे तो इसके अंदर काफ़ी फ्री शॉट देखने को मिले हैं। अब मुझे आगे ये नहीं पता है कि ये प्लेटिनम या गोल्ड शॉट भी सजेस्ट करेगा या नहीं करेगा। अब जैसे आपको शॉट पता चल जाता है उस शॉट को आप ढूंढ सकते हैं शॉट मैप के अंदर, सेटिंग में जाइए शॉट मैप के अंदर और फ्रंट फुट या बैक फुट पे जो भी शॉट आपको मिला है उसको आप ढूंढ सकते हैं बहुत आराम से। तो अगर ऐसा होता है वो शॉट आपको शॉट मैप में नहीं मिलता है तो शॉट बुक के अंदर जाकर आप वहां पर देख सकते हैं कि ये कहीं गोल्ड शॉट या प्लेटिनम शॉट तो नहीं है। और मुझे अभी बहुत जल्दी बना रहा हूँ तो इतना मैं श्योर नहीं हूँ कि ये गोल्ड या प्लेटिनम शॉट भी बताएगा। मेरे हिसाब से ज़्यादातर ये फ्री शॉट जो है वही बताने वाला है। तो आप इस तरीके से अपना शॉट मैप बना सकते हैं खुद से, और इसकी अगर आप अच्छी से प्रैक्टिस कर लेते हो तो आपकी बैटिंग बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे बहुत अच्छी हो जाएगी। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो, आपको अगर पसंद आया हो और इससे थोड़ी भी हेल्प हुई हो और आपको और ऐसे वीडियो चाहिए तो कमेंट में बताइएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं आपको इसी तरीके के वीडियो लेकर आता रहता हूँ। मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।